CBSE worldz में आपका स्वागत है। तो हम पढ़ रहे थे class 6 साइंस का चैप्टर 6, जिसका नाम है The Living Organisms Characteristics and Habitats। और एक वीडियो इसकी अपलोड हो चुकी है, अगर आपने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से देख सकते हो। आज एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे 6.2 HABITAT AND ADAPTATION। ये क्या होता है इसको चलिए समझते हैं। आपको क्या पता चला plants और एनिमल्स है जो कि आपने एक्टिविटी 1 में लिस्ट किए थे, यानी एक्टिविटी 1 के अंदर आपको plants, एनिमल्स और ऑब्जेक्ट टेबल के अंदर फिल करना था जो अलग-अलग सराउंडिंग में पाए जाते हैं। तो चलिए थोड़ा सा इसको भर लेते हैं ताकि यहाँ वाले टॉपिक हम अच्छे से समझ सकें। तो इस टेबल के अंदर आपको भरना था, तो जितनी चीज़ें अभी तक हमने पढ़ी उसी के हिसाब से फिल करते हैं। जैसे फॉरेस्ट का इतना अभी हमने पढ़ा नहीं, माउंटेन के बारे में पढ़ा है। जैसे ट्री की बात कर लें तो वहाँ पर ओक ट्री आपको देखने को मिलेगा, पाइंस मिलेगा, देवदार्स मिलेगा, माउंटेन गोट्स वहाँ मिलती है। एक तो जनरल गोट्स है जो आपको नॉर्मल जगह पर मिलती है, माउंटेन एरिया में अलग तरीके की गोट रहती है, उनके अंदर थोड़े से अलग फीचर हैं, आगे हम डिटेल में पढ़ेंगे इसके बारे में। और आपकी याक हो गई। डेजर्ट में आपका कैक्टस का प्लांट होता है और वहां पर हमें कैमल्स देखने को मिलता है। सी में हमने देखा कि क्रैब जो केकड़े होते हैं वो पाए जाते हैं, और फिशेस यानी जो आपकी मछलियां हैं वो हमें समुंदर के अंदर देखने को मिलती हैं। ठीक है, अभी इतना ही हम भरते हैं। जैसे मैंने बताया कि जब चैप्टर पढ़ लेंगे तो वो जितनी चीज़ें हमने पढ़ी होंगी उसकी बेसिस पे इस टेबल को हम फिल कर लेंगे। तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि क्या आपको उसमें वैरायटी दिखी, क्या अलग-अलग चीज़ें दिखी आपको अलग-अलग सराउंडिंग में? तो हाँ बिल्कुल अलग-अलग चीज़ें हमको दिखी। Look at what they have entered in the column for the desert and column for the sea in the table 6.1। तो 6.1 वाले टेबल के अंदर जरा आप ये देखो कि डेजर्ट वाले कॉलम में और सी वाले कॉलम में आपने क्या फिल किया है। तो अभी हमने फिल किया, आप जानते ही क्या किया है। क्या आपने बहुत अलग तरीके के ऑर्गेनिज्म लिस्ट किए हैं दोनों कॉलम में? तो सिर्फ डेजर्ट और सी वाले की बात कर ले तो यहाँ देख सकते हो डेजर्ट में हमको कैमल्स देखने को मिलते हैं और सी के अंदर हमको फिशेस देखने को मिलती हैं। तो दोनों अलग-अलग जगह पर अलग-अलग चीज़ें हमको देखने को मिलती हैं। ऐसा नहीं कि समुंदर के अंदर कैमल तैर रहा है या मछली आपको रेगिस्तान में चलती हुई दिखेगी, तो ऐसा नहीं है। इन दोनों जगह पर बिल्कुल अलग-अलग चीज़ें हमको देखने को मिलती हैं। तो आपसे यहाँ पूछा जा रहा है कि आपने बहुत अलग तरीके का ऑर्गेनिज्म लिस्ट किए हैं कॉलम में, तो हाँ यस। अब जो सराउंडिंग्स थी इन दोनों जगह की वो कैसी थी, यानी डेजर्ट वाले एरिया के अंदर हमें क्या चीज़ें देखने को मिलती है और सी के अंदर समुंदर के अंदर हमको क्या चीज़ें देखने को मिलती है, उसकी अगर बात कर ले तो देखो यहाँ पर दिया हुआ है कि जैसे सी की बात कर लें तो यहाँ पर जो plants और एनिमल हैं वो सराउंड होते हैं यानी घिरे हुए होते हैं बाई सलाइन। सलाइन मतलब सॉल्टी, नमकीन वाटर से। यानी समुंदर के अंदर जो प्लांट और एनिमल होते हैं उनके चारों तरफ, भाई समुंदर के अंदर तो पानी पानी है, तो वो पानी कैसा होता है, नॉर्मल आपका पानी नहीं होता बल्कि सलाइन वाटर होता है, नमकीन पानी होता है। इनमें से बहुत से जो प्लांट और एनिमल है वो यूज करते हैं एयर जो कि डिजॉल्व होती है वाटर में। भाई कोई पानी के अंदर प्लांट है या पानी के अंदर रहने वाले जो एनिमल हैं उनको भी तो सांस लेने की जरूरत पड़ती है जैसे हमको जरूरत पड़ती है, तो वो सांस कैसे लेंगे? हमारे तो आसपास एयर है लेकिन वो तो पानी के अंदर रहते हैं। तो पानी के अंदर जो एयर डिजॉल्व रहती है, घुली हुई रहती है, उसको यूज करते हैं, यानी उससे वो सांस लेते हैं।
तो ये तो सी की कहानी हो गई। डेजर्ट की बात कर ले तो यहाँ बहुत थोड़ा पानी होता है, समुद्र में तो पानी ही पानी है। और डेजर्ट एरिया के अंदर दिन में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है और रात में बहुत ज़्यादा ठंडी होती है। तो डेजर्ट के जो एनिमल और प्लांट होते हैं वो इसी डेजर्ट सॉइल यानी रेगिस्तान में पाई जाने वाली जो मिट्टी होती है उसी पर रहते हैं। And breathe air from the surroundings, और उनके आसपास जो एयर होती है उसी से वो सांस लेते हैं। तो हमने ये देख लिया कि जो सी और डेजर्ट है ये दोनों बहुत ही अलग तरीके के सराउंडिंग्स हैं। यानी समुंदर वाला जो हिस्सा है उसके अंदर उसके आसपास जो चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी और डेजर्ट में रेगिस्तान वाले इलाके में जो चीज़ें आपको और वहाँ के आसपास देखने को मिलेंगी वो बहुत ज़्यादा एक दूसरे से अलग हैं और हमें बहुत अलग तरीके के प्लांट और एनिमल देखने को मिलते हैं इन दोनों रीजन में। इजंट it, क्या ऐसा नहीं है? बिल्कुल ऐसा ही है। अब चलिए देखते हैं दो बहुत ही अलग तरीके के ऑर्गेनिजम्स को। एक आपका डेजर्ट का होगा, डेजर्ट वाले में हमने कैमल ले लिया और सी वाले में हमने फिश को ले लिया। यानी डेजर्ट में हमको कैमल मिलता है और सी में हमको फिश मिलती है। इन दोनों को ज़रा समझते हैं कि कैमल और फिश में क्या डिफरेंस है, ये दोनों एक दूसरे से कैसे अलग हैं। तो कैमल की बात कर लें तो कैमल का जो बॉडी स्ट्रक्चर है वो मदद करता है उसको सर्वाइव करने के लिए डेजर्ट कंडीशन में। यानी कैमल का जो बॉडी है वो इस तरह से है कि वो डेजर्ट वाली कंडीशन में, रेगिस्तान वाले इलाके में सर्वाइव कर सके, जिंदा रह सके। अब डेजर्ट वाले एरिया में क्या होता है, रेत होती है, उस पर जब धूप पड़ती है तो बहुत ज़्यादा वो गर्म हो जाती है। यानी इतना गर्म हो जाती है कि अगर आप बिना चप्पल या जूता पहने उस पर चलोगे तो आपके पैर में छाले पड़ सकते हैं, यानी आप चल ही नहीं सकते, इतना ज़्यादा गर्म होती है। यानी डेजर्ट की जो सैंड है, वहाँ की जो रेत है, उससे जितना ही दूर रहो उतना अच्छा है। तो जो कैमल होते हैं ना, उनके लंबे पैर होते हैं जो मदद करते हैं उनकी बॉडी को दूर रखने में from the heat of the sand. तो सैंड बहुत ज़्यादा गर्म होती है, पैर लंबे लंबे रहेंगे तो उसकी जो बॉडी है वो दूर रहेगी। अगर पैर छोटे होंगे तो उसका पेट वगैरह सैंड से करीब रहेगा, जो वहाँ रेत है उससे करीब रहेगा, और रेत गर्म होगी तो उसकी पूरी बॉडी को गर्मी लगेगी। तो लंबे पैर होने की वजह से उसकी पूरी बॉडी उतनी गर्म नहीं हो पाती, क्योंकि सैंड से जो गर्मी निकल रही होती है वो अच्छी तरीके से उसकी बॉडी तक नहीं पहुंच पाती। नीचे फिगर दिया हुआ है, आप देख सकते हो। तो ये 6.2 वाला फिगर है, देख रहे हो उसके लंबे लंबे पैर हैं। तो जो गर्म रेत है उसकी जो गर्मी है वो इसकी पूरी बॉडी तक उतना नहीं पहुंच पाती, बहुत थोड़ी थोड़ी पहुंचती है। अब आप कहोगे इससे फ़ायदा क्या होता है? आप जानते हो गर्मियों के दिन में बहुत ज़्यादा प्यास लगती है, तो कैमल की बॉडी अगर कम गर्म होगी तो उसको भी कम पानी पीने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि डेजर्ट एरिया में हमने देखा कि पानी वहाँ कम होता है। They excrete small amount of urine, ये यूरिन भी बहुत थोड़ा करते हैं, और उनका जो डंग होता है, उनकी जो पॉटी होती है वो ड्राई होती है, सूखी होती है। ड्राई होने का मतलब क्या है, अगर ड्राई ना होती, वेट होती, तो कुछ पानी वो उसमें होता, तो बॉडी से पानी निकला कि नहीं। एक तो यूरिन कम करते हैं, यूरिन से क्या होता है, हमारी बॉडी से जो पानी हम पीते हैं वो निकलता है, तो यूरिन अगर कम करेंगे तो पानी कम निकलेगा। उनका जो डंग है वो ड्राई रहता है, यानी पानी वहां भी कम निकला या ना के बराबर निकला। दे डू नॉट स्वेट, उनके पसीना नहीं निकलता। तो गर्मियों में हमारे साथ क्या होता है, पसीना निकलता है तो पानी हमारे बॉडी से निकल जाता है, इसीलिए बार बार प्यास लगती है। तो जब पसीना नहीं निकलेगा तो बॉडी के अंदर जो पानी उन्होंने पिया होगा वो नहीं निकलेगा। तो इस तरह से जो कैमल है वो बहुत थोड़ा सा पानी लूज करते हैं अपनी बॉडी से, इसीलिए वो बहुत दिनों तक बिना पानी के रह सकते हैं।
यानी आम गर्मी में अगर हमसे कह दिया जाए कि सुबह से शाम तक पानी ना पियो तो हमारा क्या हाल होता है। वो भी रेगिस्तान के अंदर, डेजर्ट एरिया के अंदर कैमल बिना पानी पिए कई दिन तक रहता है। एक जगह मैं पढ़ रहा था कि कैमल लगभग 15 दिन तक बिना पानी पिए रह सकते हैं, क्योंकि एक बार अच्छे से पानी पी लिया, अब पानी बॉडी से बहुत कम ही निकलने वाला है, तो पानी उसके अंदर रहता है। ठीक है, तो ये कैमल की कहानी हो गई। कुछ लोग बुक्स के बारे में मुझसे पूछ रहे थे। In my opinion Oswaal books are best. मैंने इसको देखा है और इसके अंदर वो सारी चीजें हैं जिसकी आपको जरूरत पड़ेगी मैक्सिमम स्कोर करने के लिए। जैसे मैं थोड़ा सा आपको बताता हूँ, एक तो इसके अंदर चैप्टर की आपको समरी मिल जाएगी जो कि रिवीजन में आपको हेल्प करेगी। दूसरा, इस तरह के आपको माइंड मैप्स मिल जाएंगे, एक्टिविटी का एक्सप्लेनेशन और उसके क्वेश्चंस के आंसर आपको मिल जाएंगे। इन टेक्स्ट क्वेश्चन हो गए जैसे टेबल के सोल्यूशन, और बीच बीच में जो आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे आप यहाँ देख सकते हो ये आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया आर फैट प्रोटीन, ये पूरा क्वेश्चन, इसके सोल्यूशन भी आपको मिल जाएंगे। यहाँ आप देख सकते हो क्वेश्चन और उसके आंसर यहाँ पर दिया हुआ है। इसी के साथ साथ एक्सरसाइज के क्वेश्चंस के सोल्यूशन और जो ncert एग्जाम्पलर है जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके सोल्यूशन भी आपको यहाँ मिल जाएंगे विद एक्सप्लेनेशन। और सबसे इंपॉर्टेंट जो आपका नया सिलेबस है उसके अंदर जो कॉम्पिटेंसी या critical thinking based questions add किए गए हैं, तो वो क्वेश्चन और उनके सोल्यूशन भी आपको यहाँ मिल जाएंगे। तो एक कंप्लीट चीजें आपको इसके अंदर मिल जाएंगी। तो इस बुक का जो लेटेस्ट एडिशन है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से क्लिक करोगे तो आप अमेजन में पहुंच जाओगे, वहां से परचेज कर सकते हो। अब चलिए फिश की बात कर लेते हैं। अलग-अलग तरीके की जो फिश है उसको ज़रा देखो। कुछ आपको फिगर 6.3 में दी हुई है, तो ये आपकी फिगर 6.3 है, इसके अंदर देखो अलग-अलग तरीके की फिश है। तो वैसे तो बहुत तरीके की फिश है, लेकिन क्या आप देख सकते हो इनके अंदर कोई चीज़ है जो कि कॉमन है। शेप की बात कर रहे हैं यहाँ पर कि सारी फिश आप देखोगे उनका शेप एक जैसा होगा। कैसा शेप होगा? जितनी भी यहाँ पर आपको दिख रही है फिश, उनका कैसा शेप है? स्ट्रीम्ड लाइन शेप है, जिसको हमने चैप्टर 5 में डिस्कस किया था कि स्ट्रीम लाइन शेप कैसा होता है। ये इस तरह से कुछ होता है कि इसके दोनों किनारे में ये जाके पतला हो जाता है और बीच में ये मोटा होता है। तो ये जो शेप होता है वो मदद करता है इनको पानी में मूव करने में। कैसे करता है सारी चीज़ें मैंने पिछले वाले चैप्टर में बताई हैं। फिश की बॉडी में स्लिपरी स्केल्स होती हैं। ये फिश में आप देख सकते हो, इसको थोड़ा सा जूम करूं तो ये जो डिज़ाइन आप देख रहे हो ना इस तरह से बनी हुई है, इसी को हम स्केल्स कहते हैं। तो फिश के अंदर आपको स्केल्स देखने को मिलेंगी और ये जो स्केल्स होती हैं वो स्लिपरी होती है, यानी फिसलने वाली होती है। तो जैसे कोई स्लिपरी सरफेस होती है तो उस पर आप सरक सकते हो, उसी तरह से ये जो इनकी स्केल्स होती हैं ये मूवमेंट में इनके मदद करती हैं। तो ये स्केल्स एक तो फिश को प्रोटेक्ट करती हैं, एक कवर की तरह काम करती हैं और आसानी से मूव कर सके पानी में, उसमें भी हेल्प करती हैं। हमने चैप्टर 5 में डिस्कस किया था कि फिश के पास फ्लैट फिन्स होती हैं, साइड में जो पंख जैसा निकला होता है ना, और उनके टेल होती है। ये मदद करती हैं डायरेक्शन को चेंज करने में और उनकी बॉडी बैलेंस में रहे वाटर में, यानी इधर उधर भागे ना, जिस तरफ जाना चाहे उसी तरफ जाए और अगर रुकना चाहे तो वो रुकी रहे। तो इसमें इनकी जो फिन्स है और टेल है वो मदद करती है। अब गिल्स प्रेजेंट होती है फिश में जो कि मदद करती है इनकी, ताकि ये यूज़ कर सकें जो ऑक्सीजन डिजॉल्व है वाटर में उसको।
यहाँ इस इमेज में देख सकते हो फिश के साइड में ऐसा कवर जैसा होता है, उसको उठाओगे तो अंदर ये रेड कलर से जो दिख रहा है ना आपको, ये इसकी गिल्स हैं। इसी गिल्स की मदद से वो ऑक्सीजन अपनी बॉडी में ले जाती हैं। भाई हम सांस क्यों लेते हैं? क्योंकि हमारी बॉडी को ऑक्सीजन की ज़रूरत है। इसी तरीके से फिश को भी ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, और ऑक्सीजन कहाँ होती है? एयर के अंदर होती है। लेकिन पानी के अंदर भी कुछ ऑक्सीजन डिजॉल्व होती है, यानी उसी में मिक्स रहती है, और वो ऐसे निकल तो जाएगी नहीं अलग, पानी में मिक्स है। तो फिश क्या करती हैं, मुंह खोलती हैं तो पानी उनके अंदर चला जाता है, फिर मुंह बंद कर लेती हैं। अब जो पानी मुंह के अंदर गया वो कहाँ से निकालती हैं? इन गिल्स से बाहर निकालती हैं। तो गिल्स से जब पानी बाहर निकलता है तो रेड कलर से जो आप देख रहे हो वो उस पानी के अंदर जो ऑक्सीजन है उसको एब्जॉर्ब कर लेती हैं, अपनी तरफ खींच लेती हैं, और फिर वो ऑक्सीजन अपनी बॉडी में ले जाती हैं, और इस तरह से वो एक तरह से कह सकते हो सांस लेती हैं। क्योंकि फिश के पास लंग्स नहीं होता है, जैसे हमारे पास लंग्स होते हैं ना, हम सांस लेते हैं तो हमारे लंग्स के अंदर एयर जाती है, इनके पास लंग्स नहीं होता, ये गिल्स के थ्रू ही ऑक्सीजन हासिल करती हैं। तो हमने ये देखा कि फिश में जो फीचर्स होते हैं, उसके अंदर जो खूबियां होती हैं वो उसे हेल्प करती हैं पानी के अंदर रहने में, और जो फीचर्स कैमल के पास हैं वो उसको मदद करते हैं ताकि वो डेजर्ट में रह सके। यानी कौन सा ऑर्गेनिज्म कहाँ पर रहेगा ये कैसे डिसाइड होगा कि उसके पास क्या फीचर्स हैं। जिस जगह पर सर्वाइव करने के, जिस जगह पर जिंदा रहने के लिए जो फीचर्स की ज़रूरत है, अगर वो उसके पास है तब तो वहाँ वो जिंदा रह लेगा, और अगर नहीं है तो नहीं रहेगा। जैसे कैमल को अगर हमने समुंदर के अंदर डाल दिया तो क्या वो जिंदा रह पाएगा? नहीं रह पाएगा, क्योंकि समुंदर के अंदर, पानी के अंदर सांस लेने के लिए गिल्स का होना चाहिए। वहाँ ऐसे तो हवा होती नहीं, पानी से एयर निकालनी होती है, पानी से ऑक्सीजन लेना होता है, उसके लिए गिल्स चाहिए। कैमल के पास गिल्स है नहीं। फिर पानी में मूवमेंट के लिए फिन्स की ज़रूरत होती है, फ्लैट सी टेल की ज़रूरत होती है, वो कैमल के पास नहीं होती। कैमल की बॉडी पे स्केल्स नहीं होती जैसा कि फिश पे होती है, तो इसीलिए कैमल पानी के अंदर ज़िंदा नहीं रह पाएगा, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट सांस लेना है, वही नहीं ले पाएगा। इसी तरह अगर फिश को उठा के हम ज़मीन पे रख दें, डेजर्ट एरिया में ला के रख दें, तो फिश ज़िंदा नहीं रह पाएगी, क्योंकि फिश के पास गिल्स होती हैं, लंग्स तो होते नहीं। अगर हवा में सांस लेना है तो लंग्स की ज़रूरत पड़ती है, पानी में अगर सांस लेना है तो गिल्स की ज़रूरत होती है। दूसरी बात, ज़मीन पे चलने के लिए पैर की ज़रूरत होती है, और फिश के पास लेग्स होते नहीं, इसलिए जो फिश है वो डेजर्ट एरिया में सर्वाइव नहीं कर सकती। तो मेन चीज़ हम ये देखते हैं किसके पास क्या फीचर है, उसी हिसाब से ये पता चलता है कि वो कहाँ रहेंगी। तो हमने दो एग्जाम्पल लिए, ऐसे बहुत सारी वैरायटी है एनिमल्स और प्लांट की जो कि अर्थ पे रहती हैं, लेकिन दो हमने सिर्फ समझने के लिए लिया। तो जितने भी वैरायटी है ऑर्गेनिजम्स की, यानी लिविंग क्रिएचर की, उसमें हम देखेंगे तो हमको ये पता चलेगा कि उनके पास एक सर्टेन फीचर है, कुछ खास तरीके के फीचर हैं जो कि उनकी मदद करते हैं उस सराउंडिंग में रहने के लिए जहां पर वो पाए जाते हैं। मतलब कैमल आपको डेजर्ट में क्यों मिलता है? क्योंकि डेजर्ट की जो सराउंडिंग है, डेजर्ट के आसपास ऐसी चीज़ें हैं जो कैमल के लिए बेनिफिशियल हैं, या हम कह सकते हैं सूटेबल हैं, उसके लिए अच्छा है वो जगह। फिश पानी में क्यों मिलती है? क्योंकि पानी का जो सराउंडिंग है वहां पर उसके आसपास जो चीज़ें रहेंगी वो वहां पर उसको जिंदा रहने में हेल्पफुल है। The presence of specific features और certain habits which enable an organism to live naturally in a place is called adaptation. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट आपसे पूछ लिया जाएगा व्हाट इज एडाप्टेशन।
देखो, अडेप्ट का मतलब होता है हिंदी में अनुकूल, इंग्लिश में आप कह सकते हो सूटेबल। कोई चीज़ आपके लिए सही है तो आप कहोगे हाँ ये मेरे लिए सूटेबल है, बिल्कुल सही है ये, तो उसको आप अडाप्ट करोगे कि हाँ ये ठीक है हमारे लिए। तो किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर जो भी स्पेशल फीचर्स होते हैं और उनकी जो सर्टेन हैबिट्स होती है, कुछ आदतें होती है, कुछ फीचर होते हैं और कुछ उनकी आदतें होती हैं जो इनेबल करते हैं, जो उनको इस लायक बनाते हैं कि वो नेचुरल तौर पर किसी जगह पर रह सके, उसी को एडेप्टेशन कहते हैं। नेचुरली का मतलब क्या है? एक तो ज़बरदस्ती किसी को कहीं भेज दो, भाई मछली को उठाकर आपने ज़मीन पर रख दिया तो मछली ज़मीन पे रह नहीं सकती ना, वो उसकी जगह नहीं, वो तो पानी में ही नेचुरली मिलेगी, ये तो ज़बरदस्ती उठा के आपने ज़मीन पर रख दिया, ठीक है। तो नेचुरली का मतलब ऐसे भी समझ सकते हो कि बिना किसी बाहरी सपोर्ट के वो आराम से अगर रह सकें तो हम कहेंगे ये ऑर्गेनिज्म इस जगह को अडाप्ट कर लिया है इसने, इसका यहाँ पर एडाप्टेशन हो गया है। जैसे आपके जो वाटर डाइवर्स होते हैं वो जब पानी के अंदर जाते हैं तो कैसे जाते हैं? पूरा सूट पहन के जाते हैं, वो ऑक्सीजन का सिलेंडर लेके और पूरा हेलमेट वगैरह लगा के तब जाते हैं ना। यानी नेचुरली वो पानी के अंदर नहीं रह सकते, एक बाहर से वो सपोर्ट लेते हैं तब जाके वो पानी के अंदर जा पाते हैं। तो इसको हम एडाप्टेशन नहीं कहेंगे, एडाप्टेशन तब कहेंगे जब कोई नेचुरली वहाँ पर रह सके बिना किसी बाहरी मदद के। जैसे कैमल डेजर्ट के अंदर रहता है, उसको बाहर से कोई चीज़ पहनाने की ज़रूरत नहीं है कि गर्मी लग रही है कोई चादर उड़ा दो इसको, या और कोई हेल्प उसको बाहर से दो, बिना किसी मदद के वो आराम से वहाँ रह लेगा। अब एडाप्टेशन में एक और चीज़ होती है कि कोई ऑर्गेनिज्म क्या करता है, जैसे कहीं पर है और वहाँ पर उसको रहने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है, या वहाँ का जो सराउंडिंग है उसमें कुछ बदलाव आ गए, यानी अभी तक रह रहा था बढ़िया से कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन अब सराउंडिंग में थोड़े से चेंज आ गए, तो फिर वो क्या करेगा, अपने बॉडी के अंदर कुछ चेंज करेगा, अपने फीचर के अंदर कुछ चेंज करेगा, बहुत थोड़ा सा अपने हैबिट के अंदर थोड़ा सा चेंज कर लेगा, ताकि उस नई वाली सराउंडिंग में वो अपने आप को एडजस्ट कर सके। जैसे एक फ्रॉग है, एक मेंढक है जो कि अलास्का में पाया जाता है, वो क्या करता है, सर्दियों में अपनी बॉडी को फ्रीज कर लेता है ताकि वो जिंदा रह सके। अगर सर्दियों में इधर उधर बाहर निकलेगा वो तब तो उसका काम तमाम हो जाएगा। तो अपने आप को बचाने के लिए, अपने आप को जिंदा रखने के लिए वो अपनी हैबिट को, अपनी आदत को थोड़ा सा बदल लेता है। कि पहले उसकी आदत थी कि बाहर इधर उधर कूदना, खाना पीना, लेकिन सर्दी आएगी तो वो अपने आप को फ्रीज कर लेगा, बिल्कुल कुछ हरकत नहीं करेगा, लगेगा जैसे मर गया है वो, ताकि वो सर्दी भर जिंदा रह सके। तो इसको भी हम कह सकते हैं कि एडाप्टेशन किया उसने, अपनी बॉडी को एडजस्ट कर लिया सराउंडिंग के चेंज में। तो फिर से एडाप्टेशन को अगर मैं समराइज़ करूं तो किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर कुछ स्पेशल जो फीचर होते हैं या कुछ खास तरीके की जो उनकी हैबिट होती है जिससे वो नेचुरल तौर पर किसी जगह पर रह सकें, उसको एडेप्टेशन कहते हैं। अगर सराउंडिंग में थोड़ा चेंज आ रहा है तो अपनी बॉडी को अगर उसमें चेंज कर लेते हैं या अपनी हैबिट को चेंज कर लेते हैं तो उसे भी हम एडेप्टेशन कहते हैं। ऑर्गेनिजम्स का जो एडेप्टेशन होता है वो डिफर करता है, यानी अलग-अलग होता है। ये इस बात पे डिपेंड करेगा on their place of dwelling. Dwell का मतलब होता है आवास, होम भी कह सकते हो, घर कह सकते हो। यानी किस ऑर्गेनिज्म का एडाप्टेशन कैसा होगा ये इस बात पे डिपेंड करेगा कि वो किस जगह रह रहे हैं। इसीलिए जो फिश है वो पानी के बाहर नहीं रह सकती और जो कैमल है वो सी के अंदर नहीं रह सकता, क्योंकि फिश पानी के अलावा किसी जगह को अडाप्ट नहीं कर सकती, उस जगह अपने आप को एडजस्ट नहीं कर सकती।
इसी तरह कैमल पानी के अंदर अपने आप को अडाप्ट नहीं कर सकता, एडजस्ट नहीं कर सकता। जैसा नेचुरल इन्वायरमेंट उसको चाहिए वो नहीं मिल रहा है वहाँ पर। और अगर चाहे कि थोड़ा सा अपने अंदर चेंज कर लें, मान लो कैमल अगर चाहे कि हमको पानी के अंदर रहना है, कुछ अपने अंदर बदलाव कर लें, तो वाटर के सराउंडिंग बहुत ज़्यादा अलग है डेजर्ट से। थोड़ा बहुत कुछ होता तो हो सकता है कैमल एडजस्ट कर सकता था, लेकिन इस केस में एडजस्ट नहीं कर पाएगा। अब कैमल के अचानक से लंग्स हट के और गिल्स तो आ नहीं जाएंगी, उसके फिन्स और टेल्स उस तरह से निकल तो आएंगी नहीं। थोड़ा बहुत कुछ चेंज हो सकता है, लेकिन वो पानी के अंदर काम नहीं आएगा। अब वो जगह जहाँ ऑर्गेनिज्म रहते हैं उसे हम हैबिटेट कहते हैं। हैबिटेट का मतलब होता है अ ड्वेलिंग प्लेस या होम कह सकते हो, यानी किसी ऑर्गेनिज्म का जो घर होता है उसको हैबिटेट कहते हैं। अब ये घर वो वाला नहीं है कि हाँ ये दीवार है, ये किचन है, ये बाथरूम है और ये डोर है। घर का मतलब नॉर्मल जहाँ पर वो पाए जाते हैं, रहने की जगह। जैसे हम कहते हैं ना कि जो जंगल है वो जानवरों का घर होता है, तो घर का मतलब कि वहीं पर वो रहते हैं, उनका ठिकाना कह सकते हो। तो किसी भी ऑर्गेनिज्म का जो ठिकाना होता है उसी को हम हैबिटेट कहते हैं। अब ये जो हैबिटेट होता है वो उनको फूड, वाटर, एयर, शेल्टर यानी रहने की जगह, इसके अलावा और भी जो ज़रूरत की चीज़ है वो प्रोवाइड करता है। ठीक है, तो हैबिटेट और एक शेल्टर वर्ड जो अभी आया इसमें डिफरेंस थोड़ा समझना। शेल्टर का मतलब जहाँ वो रहते हैं, जैसे कि जो जंगल है वो मंकी, लॉयन, डियर, फॉक्स, बहुत सारी बर्ड्स, इन सब का हैबिटेट है, यानी उनका घर है, वहाँ रहती हैं। लेकिन स्पेसिफिक प्लेस जहाँ पर रहती हैं, तो मंकी की बात करें तो पेड़ पर रहता है, लॉयन किसी डेन में रहता है, स्नेक है वो किसी बिल के अंदर रहेगा। हैबिटेट को आप ऐसे समझ सकते हो ना जैसे मोहल्ला होता है या एक शहर होता है, कि वो एक बड़े एरिया को कहते हैं जहाँ बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स रहते हैं, यानी वो किसी एक ऑर्गेनिज्म का घर नहीं होता, बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स का जो घर होता है उसको मिला के वो हैबिटेट कहलाता है। तो बहुत सारे तरीके के प्लांट्स और एनिमल वो सेम हैबिटेट के अंदर रहते हैं। अब वो प्लांट और एनिमल जो कि ज़मीन पर रहते हैं उनको हम क्या कह सकते हैं कि वो टेरेस्ट्रियल हैबिटेट्स में रहते हैं, यानी ज़मीन वाले घर पे रहते हैं। जो प्लांट और एनिमल ज़मीन पे पाए जाते हैं, लैंड पे पाए जाते हैं, तो हम क्या कहेंगे वो कहाँ रहते हैं? वो टेरेस्ट्रियल हैबिटेट्स में रहते हैं, यानी ज़मीन वाले घर में रहते हैं। अब टेरेस्ट्रियल हैबिटेट्स भी बहुत तरीके के हैं, यानी ज़मीन वाले जो घर हैं वो भी कई तरीके के हैं। जैसे एग्जाम्पल हम बात कर लें तो फॉरेस्ट हो गया, जंगल हो गया, ग्रासलैंड। ग्रासलैंड क्या होता है? बहुत बड़ा सा ओपन एरिया होता है, वहाँ पर घास उगी होती है। इसी तरह डेजर्ट्स हो गया, कोस्टल हो गया यानी समुद्र से किनारे वाला जो एरिया होता है, माउंटेन रीजन हो गया, ये सब किस में आएंगे? टेरेस्ट्रियल हैबिटेट्स में आएंगे। वही सब ज़मीनी पे तो है। वहीं दूसरी तरफ habitats of plants and animals that live in water are called aquatic habitats. तो वो प्लांट्स और एनिमल जो कि पानी में रहते हैं, तो हम क्या कह सकते हैं वो कहाँ पर रहते हैं? वो एक्वेटिक हैबिटेट्स में रहते हैं, यानी पानी वाले घर में रहते हैं। तो दो घर हो गए, एक टेरेस्ट्रियल हैबिटेट ज़मीन वाला घर और एक एक्वेटिक हैबिटेट्स पानी वाला घर। तो कुछ लोग ज़मीन वाले घर में रहते हैं, कुछ लोग पानी वाले घर में रहते हैं। एक्वेटिक हैबिटेट्स में क्या आ गया? तो लेक्स आ गई यानी झील होती है, रिवर्स हो गया, ओशन हो गया, ये कुछ एग्जाम्पल हैं एक्वेटिक हैबिटेट्स के। तो बहुत ज़्यादा वेरिएशन हमको देखने को मिलेगा टेरेस्ट्रियल हैबिटेट में, जैसे कि फॉरेस्ट है, ग्रासलैंड हो गया, डेजर्ट, कोस्टल, माउंटेन रीजन जो कि लोकेटेड है दुनिया के अलग अलग हिस्सों में। तो ये चीज़ तो हमने देखी ली।
अब जो आपके ऑर्गेनिजम्स होते हैं, ऑर्गेनिज्म यानी लिविंग क्रिएचर, जिंदा चीज़ जो है, उसके अंदर आपके plants भी आ गए, एनिमल्स भी आ गए। लिविंग इन अ HABITAT, किसी HABITAT में रह रहे हैं, किसी घर में रह रहे हैं, तो हम क्या कहेंगे, आर इट्स बायोटिक कंपोनेंट्स। तो किसी भी HABITAT के अंदर, किसी भी रहने वाली जगह में जो ऑर्गेनिजम्स होंगे, यानी जो plants और एनिमल्स होंगे, वो उस HABITAT के बायोटिक कंपोनेंट कहलाएंगे। कंपोनेंट का मतलब पार्ट होता है। और जो नॉन लिविंग थिंग है, जैसे कि रॉक्स हो गया, चट्टान हो गई, सॉइल, एयर, वाटर, किसी HABITAT में जो है, कॉन्स्टिट्यूट इट्स एबायोटिक कंपोनेंट। तो ये जो नॉन लिविंग थिंग्स हैं ये उस HABITAT का एबायोटिक कंपोनेंट है। इसको आप एग्जाम्पल समझ सकते हो। जैसे मान लो आपका एक घर है, ये एक छोटा HABITAT हम मान सकते हैं, रहने की जगह है। तो पूरे आपके घर की हम बात कर लें तो इसके दो कंपोनेंट हम बना सकते हैं। एक तो बायोटिक, यानी वो चीज़ें आपके घर में जो कि जिंदा हैं, जैसे आपकी पूरी फैमिली हो गई। इसके अलावा आपने कोई पेट पाला है, डॉग या कैट या काऊ, तो वो इस बायोटिक कंपोनेंट में आ जाएगी, बायोटिक वाले हिस्से में आ जाएगी। इसके अलावा कुछ बिन बुलाए मेहमान होते हैं, जैसे चूहे हो गए, स्पाइडर हो गया, लिजार्ड हो गई, एंट्स हो गई, ये सब उस घर के बायोटिक कंपोनेंट कहलाएंगे। कोई प्लांट आपने लगाया वो भी बायोटिक के अंदर आ जाएगा। तो ये सारे क्या है, लिविंग थिंग्स हैं जो कि आपके घर के अंदर हैं। तो आपके घर में एक तो लिविंग वाली चीज़ें हैं जिसको हमने बायोटिक कंपोनेंट कहा, और एक आपके घर की नॉन लिविंग थिंग है, जैसे कि डोर हो गया, वॉल हो गई, टेबल, चेयर, बेड, कबर्ड, ये सारी कौन सी चीज़ें हैं, नॉन लिविंग थिंग है। तो ये एबायोटिक कंपोनेंट्स के अंदर आ गया। तो किसी भी HABITAT के दो कंपोनेंट होते हैं, एक तो आपका बायोटिक कंपोनेंट, दूसरा एबायोटिक कंपोनेंट। बायोटिक के अंदर लिविंग वाली चीज़ें आ गई और एबायोटिक में नॉन लिविंग थिंग्स आ गई। अब क्या जो सनलाइट और हीट है वो बायोटिक है या एबायोटिक कंपोनेंट है? तो भाई सनलाइट और हीट क्या है, कोई लिविंग थिंग तो है नहीं, तो ये किसमें आएगी, एबायोटिक में आएगी। अब हम ये जानते हैं कुछ प्लांट सीड से ग्रो होते हैं, भाई बीज को हम ज़मीन में डालते हैं वो ग्रो हो जाते हैं। और चलिए हम देखते हैं कुछ एबायोटिक फैक्टर और उनके जो इफेक्ट है सीड पे, जैसे जैसे वो ग्रो होगा यंग प्लांट्स में, यानी एक सीड हमने ले ली, उसको ग्रो कराने की कोशिश करेंगे और देखेंगे जो एबायोटिक फैक्टर्स हैं वो सीड को प्लांट बनने में किस तरह से अफेक्ट करती हैं, किस तरह से उस पर असर डालती हैं। तो उसके लिए हमको एक्टिविटी करना पड़ेगा, एक्टिविटी 2। अब याद करो एक्टिविटी 7 जो कि चैप्टर 4 में हमने किया था, हमने स्प्राउट किया था ग्राम और मेज सीड को। स्प्राउट का मतलब होता है जैसे ये वाइट वाइट देख रहे हो ना निकल रहा है, तो जब वाइट वाली चीज़ बाहर निकलती है उसको स्प्राउट कहते हैं। तो जैसे चना हो गया या मूंग हो गया, उसको पानी के अंदर रखते हो, पानी के अंदर भिगो के रखते हो, तो आप देखोगे एक दो दिन बाद उसके अंदर से वाइट वाली चीज़ निकल रही है। तो जब वाइट वाली चीज़ बाहर निकलने लगे तो हम कहते हैं कि ये जो सीड हमने ली थी वो स्प्राउट हो गई, हिंदी में उसे अंकुरित कहते हैं। जब सीड स्प्राउट में बदल जाती है तो हम कहते हैं वो जर्मिनेट हो गई, यानी कोई सीड थी उसके अंदर से वाइट वाली चीज़ निकल गई, वो स्प्राउट हो गई यानी फट गई और उसके अंदर से वाइट वाली चीज़ निकल गई, तो हम कहेंगे ये जो सीड है वो जर्मिनेट हो गई। तो ये जो जर्मिनेशन होता है वो क्या होता है, is the beginning of life of a new plant. यानी अभी तक तो वो सीड थी, जब स्प्राउट हो जाएगी वो यानी उसका जर्मिनेशन हो जाएगा, हम कहेंगे वो जर्मिनेट हो गई, तो इसका मतलब अब वो प्लांट बनना शुरू हो गई, वो नए प्लांट के बनने की शुरुआत उसकी हो गई। अब इस एक्टिविटी में आपको क्या करना है, कुछ ड्राई मूंग सीड ले लो, ठीक है, सूखी आपको ले लेनी है। इसमें से 20-30 सीड जो है उसको एक किनारे कर लो और जो बची हुई उसको सोक कर लो। सोक का मतलब भिगो लो पानी में एक दिन के लिए। तो 20-30 सीड तो आपने सूखी ही अलग कर ली, बची हुई को आपने भिगो दिया। अब जो भिगोया था आपने, सोक किया था, इसको चार हिस्से में बांट लो। एक हिस्से को पूरी तरीके से सबमर्ज रखो। सबमर्ज का मतलब डिबो के रखना, 3-4 दिन के लिए पानी में बिल्कुल डिबो के रखो, ऊपर तक बिल्कुल पानी भर दो, अच्छे सारी डूबी रहे उसके अंदर। अब आपको डिस्टर्ब नहीं करना है। ये जो ड्राई वाली सीड जो हमने पहले अलग कर ली थी और वो जिसको हमने अभी पानी के अंदर डिबो के रखा है, इनको तो बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करना है, 3-4 दिन के लिए वैसे ही छोड़ दो, कुछ हाथ नहीं लगाना है। अब एक हिस्सा जो कि हमने सोक किया था सीड का, उसको सनी रूम के अंदर रख दो, यानी ऐसे कमरे के अंदर जहाँ धूप आ रही हो, तो धूप उस पर पड़नी चाहिए। और दूसरी जो भीगी हुई मूंग थी उसको बिल्कुल अंधेरे वाली जगह पर रख दो, जैसे कबर्ड के अंदर आपने रख दिया, जहाँ बिल्कुल भी कोई लाइट ना पड़े। और जो लास्ट वाला हिस्सा बचा उसको बहुत ठंडी सराउंडिंग में रख दो, जैसे रेफ्रिजरेटर के अंदर, फ्रिज के अंदर उठा के रख दिया या उस पर बर्फ़ लगा के रख दिया। रिंस देम, रिंस का मतलब धोना, तो आपको धोना है और पानी को रिप्लेस करना है हर रोज़। यानी रोज़ाना क्या करोगे, जो बचे हुए तीन हैं, एक तो सूखा वाला आपने अलग कर लिया, दूसरा सबमर्ज वाला जिसको डिबो के रखा था उसको भी कुछ नहीं छूना है। बचे जो तीन हिस्सा, जिसमें से एक आपने सनलाइट में रखा था, एक डार्क में रखा था और एक फ्रिज में रखा था, इनको रोज़ाना धुलना है और इनके पानी को बदलना है। आपको क्या नोटिस होगा कुछ दिन के बाद, तो क्या नोटिस होगा मैं आपको बताता हूँ। तो जो ड्राई सीड थी वो जर्मिनेट नहीं होगी। इसका मतलब क्या है कि सीड को प्लांट में बदलने के लिए पानी का होना ज़रूरी है। दूसरा, हमने भिगो के रखा था डार्क रूम में, तो ये अच्छी तरीके से जर्मिनेट होगा, क्योंकि जर्मिनेशन के लिए उसको सनलाइट की ज़रूरत नहीं है। अब सनलाइट के अंदर इसको भिगो के रखा था तो वो जर्मिनेट नहीं होगा, यानी सूरज की जो रोशनी है उसको जर्मिनेट होने नहीं देगी। ठंडक में जिसको भिगो के रखा था, जैसे फ्रिज में रखा था, वो भी जर्मिनेट नहीं होगा, यानी अगर बहुत ज़्यादा ठंडा टेम्परेचर होगा तो भी जो मूंग की सीड है वो जर्मिनेट नहीं होगी। अब वो सीड जिसको हमने पानी के अंदर सबमर्ज करके रखा था, बिल्कुल डिबो के रखा था, वो जर्मिनेट तो होगी, यानी प्लांट बनना शुरू तो हो गया, लेकिन विद अ फाउल स्मेल, एक गंदी सी महक आएगी, क्योंकि पानी में डूबे रहने की वजह से वो सीड एक तरह से खराब होने लगेगी, क्योंकि वही पानी आपने 3-4 दिन तक पड़ा रहा, पानी आपने बदला नहीं उसका, ठीक है। तो ये चीज़ें होंगी। अब जो सीड थी इन पांचों कंडीशन में वो जर्मिनेट हुई यूनिफॉर्मली, यानी एक ही जैसे जर्मिनेट हुई, तो हमने देखा नहीं। क्या आपको ऐसी कोई सीड मिली जो कि धीरे जर्मिनेट हो रही थी या बिल्कुल ही जर्मिनेट नहीं हुई? तो हाँ, हमने देखा था जो ड्राई सीड्स थी वो जर्मिनेट नहीं हुई। इसके अलावा जिनको सनलाइट में या फ्रिज में रखा था वो भी जर्मिनेट नहीं हुई। तो अब ये बात आपको समझ में आई कि जो एबायोटिक फैक्टर है, जैसे एयर, वाटर, लाइट, हीट, ये भी इंपॉर्टेंट है प्लांट की ग्रोथ के लिए। यहाँ तक कि जो एबायोटिक फैक्टर है वो इंपॉर्टेंट है सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए। सिर्फ ऐसा नहीं कि ये जो मूंग वाला हमने एक्सपेरिमेंट किया सिर्फ मूंग के लिए ही ज़रूरी है, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है उनके लिए एबायोटिक फैक्टर इंपॉर्टेंट है। तो हमें ये पता चलता है जो आपके ऑर्गेनिजम्स हैं वो बहुत ठंडे और बहुत गर्म क्लाइमेट में यानी मौसम में रहते हैं। इजंट it? क्या ऐसा नहीं है? बिल्कुल ऐसा है। कुछ ऑर्गेनिज्म है बहुत ठंडे वाले क्लाइमेट में रहते हैं, कुछ बहुत गर्म वाले क्लाइमेट में रहते हैं। सवाल ये कि कैसे ये मैनेज कर पाते हैं, सर्वाइव कैसे कर पाते हैं, जिंदा कैसे रह पाते हैं। तो यही जो एडाप्टेशन वाला मेथड होता है, इसी के ज़रिए जो ऑर्गेनिज्म है वो एडजस्ट कर लेते हैं क्लाइमेट में, यानी जैसा क्लाइमेट होगा, जैसा मौसम होगा, उसी के हिसाब से अपनी बॉडी को एडजस्ट कर लेंगे। अब ये जो एडाप्टेशन होता है ना, वो बहुत थोड़े टाइम में नहीं होता, यानी कोई भी ऑर्गेनिज्म अपनी बॉडी को बहुत थोड़े टाइम में चेंज नहीं कर सकता। उस चेंज को होने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम की ज़रूरत होती है, क्योंकि जो एबायोटिक फैक्टर हैं किसी भी रीजन में वो भी बहुत धीरे धीरे चेंज हो रहे होते हैं। ऐसा नहीं कि कहीं पर बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ती थी, अचानक से बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ने लगी। एबायोटिक फैक्टर्स जो चेंज होते हैं वो बहुत धीरे धीरे चेंज होते हैं। तो उसी के साथ साथ कोई ऑर्गेनिज्म अपनी बॉडी के अंदर भी बहुत धीरे धीरे से चेंज लाता है। जो ऑर्गेनिज्म अडाप्ट नहीं कर पाते इन चेंज को, यानी अपने आप को बदल नहीं पाते कि उनके आसपास की जो चीज़ें हैं वो तो बदल रही हैं, उनका सराउंडिंग चेंज हो रहा है, जो एबायोटिक फैक्टर्स है वो चेंज हो रहे हैं, लेकिन ये ऑर्गेनिज्म अपने अंदर बदलाव नहीं ला पाए, तो जो बदलाव नहीं ला पाएगा, नए वाले चेंज को अडाप्ट नहीं कर पाएगा, तो वो क्या करेगा, वो डाई हो जाएगा, मर जाएगा। और सिर्फ जो अडाप्ट कर पाएंगे, यानी जो अपने अंदर चेंज ला पाएंगे, वही सर्वाइव कर पाएंगे, वही जिंदा बच पाएंगे। अब ऑर्गेनिजम्स अडाप्ट करते हैं अलग अलग एबायोटिक फैक्टर्स को अलग अलग तरीके से। जैसे मैंने आपको फ्रॉग वाला एग्जाम्पल दिया था कि अलास्का के अंदर जो फ्रॉग होते हैं वो सर्दियों में अपने आप को फ्रीज कर लेते हैं, तो इस तरीके से वो उस कंडीशन को अडाप्ट करते हैं। यहाँ अगर नॉर्मल वाले जो हमारे यहाँ मेढक पाए जाते हैं उनको उठा के हम वहाँ भेज दें तो वो ज़िंदा नहीं रह पाएंगे, वो मर जाएंगे। क्यों? क्योंकि वो अपनी बॉडी को फ्रीज नहीं कर सकते। तो फ्रॉग के अडाप्ट करने का ये तरीका हो गया। इसी तरह वहाँ पर और भी ऑर्गेनिजम्स हैं, जैसे पोलर बियर पाए जाते हैं, वो कैसे सर्वाइव करते हैं, उनकी जो खाल होती है मोटी होती है, उनके ऊपर फर होता है। तो एबायोटिक फैक्टर्स को, यानी सराउंडिंग में जो चीज़ें हैं उसको कैसे अडेप्ट करना है, उसके हिसाब से कैसे एडजस्ट करना है, वो अलग अलग ऑर्गेनिज्म अलग अलग तरीके से करते हैं। जब आगे चैप्टर पढ़ेंगे तो ये चीज़ और ज़्यादा अच्छे से आपको समझ में आएगी। तो इसी की वजह से बहुत सारे वैरायटी के ऑर्गेनिज्म हमको देखने को मिलते हैं अलग अलग हैबिटेट्स में। तो चलिए कुछ हैबिटेट्स देखते हैं और समझते हैं एबायोटिक फैक्टर्स को और एनिमल्स के जो एडेप्टेशन है इन हैबिटेट में वो कैसे होते हैं, उसको अच्छे से आप समझते हैं। उससे पहले एक चीज़ रह गई थी, उसको थोड़ा सा देख लेते हैं। ये जो बॉक्स है यहाँ पर उसको पढ़ लेते हैं। अब कुछ चेंजेस ऐसे होते हैं जो कि किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर होते हैं बहुत थोड़े टाइम में। ये चेंज क्यों होते हैं? ताकि वो अपने आप को एडजस्ट कर सके। अगर उनकी सराउंडिंग में कोई चेंज हुआ हो, यानी अगर आसपास उनके कोई बदलाव हो रहा है, तो कुछ ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, बहुत जल्दी अपने अंदर भी थोड़ा सा बदलाव लाते हैं। जैसे एग्जाम्पल समझ सकते हो कि अगर हम प्लेन एरिया में रहते हैं, मैदान वाले एरिया में रहते हैं और अचानक से हम माउंटेन वाले एरिया में चले जाएं, बहुत ऊंचे पहाड़ पे चले जाएं, तो हमें दिक्कत होगी सांस लेने में, और कोई भी फिजिकल एक्सरसाइज करना हो, दौड़ना है, चलने में दिक्कत होगी, चलने लगोगे सांस फूलने लगेगी। ये दिक्कत कुछ दिन के लिए रहती है। तो जो ऊंचे ऊंचे पहाड़ होते हैं वहाँ पर हमको तेज़ तेज़ सांस लेना पड़ता है, लेकिन कुछ दिन के बाद क्या होता है, जो बॉडी है वो एडजस्ट कर लेती है इस चेंज को, ठीक है, ये जो कंडीशन बदली है उसको एडजस्ट कर लेती है। तो इस तरीके के जो स्मॉल चेंजेस होते हैं जो किसी सिंगल ऑर्गेनिज्म की बॉडी में होते हैं बहुत थोड़े टाइम में, क्यों चेंज होते हैं? ताकि वो ओवरकम कर सके जो छोटी सी प्रॉब्लम आई है सराउंडिंग के चेंज होने में। इसको हम अक्लाइमेटाइजेशन कहते हैं। ये जो चेंजेस है अलग होते हैं अडेप्टेशन से, जिनको होने में हज़ारों साल लगते हैं। तो दो वर्ड आपके सामने हैं, एक तो अक्लाइमेटाइजेशन, दूसरा अडेप्टेशन।
इनमें डिफरेंस क्या है अच्छे समझ लो। जो अक्लामेटाइजेशन है वो किसी सिंगल ऑर्गेनिज्म में होगा, किसके अंदर होगा, जिसकी सराउंडिंग चेंज हुई, किसी जगह था दूसरी जगह चला गया, वहाँ पर दूसरे तरीके की सराउंडिंग है तो वहाँ पर उसको प्रॉब्लम होने लगी, तो उसकी body short period of time में बहुत जल्दी ही अपने अंदर कुछ चेंज लाती है ताकि नए वाली सराउंडिंग में वो अपने आप को एडजस्ट कर सके। तो ये अक्लामेटाइजेशन हो गया। एडाप्टेशन में क्या होता है, एक तो इसमें हज़ारों साल लगते हैं और ये किसी सिंगल ऑर्गेनिज्म में नहीं होता। जैसे मान लो किसी हैबिटेट के अंदर बहुत सारे ऑर्गेनिज्म रह रहे थे, उस जगह का सराउंडिंग में कुछ चेंज आ गया, तो ये चेंज भी एक तो बहुत धीरे धीरे होता है, तो वो जैसे जैसे चेंज हो रहा है उस एरिया में रहने वाले जितने भी ऑर्गेनिज्म है वो भी अपने आप को चेंज कर लेंगे। इसलिए चेंज करेंगे ताकि वो वहाँ सर्वाइव कर सके, जिंदा रह सके। अब ये चेंज करने का तरीका हर किसी का अपना अलग होगा कि भैया नए वाले एटमॉस्फेयर में कैसे एडजस्ट करना है। जैसे जब सर्दी आती है तो स्कूल में कुछ लोग स्वेटर पहन के आते हैं, कुछ लोग जैकेट पहन के आते हैं, कुछ लोग कोट पहन के आते हैं और कुछ लोग स्कूल ही नहीं आते। तो हर किसी का विंटर से डील करने का अपना अपना तरीका होता है, ठीक है। तो एक बार मैं आपको लिख के दिखा देता हूँ ताकि कंफ्यूजन न रहे आपको। तो अक्लाइमेटाइजेशन की बात कर लें तो ये शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम लगता है, यानी शॉर्ट टाइम में जो बॉडी एडजस्ट कर लेती है नई सराउंडिंग को, इसमें ये होता है। एडाप्टेशन में क्या होता है, हज़ारों साल लगते हैं। ये किसी सिंगल ऑर्गेनिज्म में होता है, यानी जिसने अपनी जगह बदली होगी उसकी बॉडी एडजस्ट होगी। एडाप्टेशन ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिजम्स में होता है, क्योंकि किसी जगह का जो सराउंडिंग होता है वो चेंज होती है तो वहाँ रहने वाले सभी के अंदर कुछ ना कुछ चेंज आएगा ताकि वो अडेप्ट कर सके नए वाले सराउंडिंग को। ये आपका टेम्परेरी चेंज होता है, यानी आप माउंटेन एरिया पे गए कुछ दिन के बाद, यानी आप सांस लेने में आपको प्रॉब्लम नहीं हो रही है, जब वापस आओगे तो फिर से आपकी कंडीशन पहले वाली हो जाएगी। लेकिन एडाप्टेशन परमानेंट चेंज होता है, एक बार बदलाव हो गया तो वो फिक्स हो गया, ठीक है। तो ये चीज़ आप समझ गए होगे। तो आज की वीडियो यहीं पर एंड होती है। तो अगर आपको class 6 की और वीडियोस देखनी है तो इस तरह से आपकी वीडियो चल रही होगी। पहले आप वीडियो को लाइक कर लो, इधर लाइक का बटन होगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो यहाँ देख सकते हो नीचे मोर लिखा होगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आप यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करोगे तो आप देख सकते हो सारी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी। Class 6 science, class 6 maths, maths की चैप्टर वाइज भी प्लेलिस्ट है जो कि नीचे आपको मिल जाएगी। तो जो भी वीडियो आपको देखनी है उसके सामने जो लिंक दिया हुआ उस पर आप क्लिक करोगे तो वहाँ से वो ओपन कर लोगे। जैसे class 6 साइंस देखनी है ना, तो यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो class 6 साइंस की वीडियो आपको सारी यहाँ पर मिल जाएगी। Okay, thank you.